आप सब आप सब थीक होंगे और आज हम यूज़ करेंगे चोटे-चोटे कत्रन जैसे टुकड़ी जो हमारे पास बचे हुए रहते हैं उनमें से एक चोटे से टुकड़ी कारे यूज़ करेंगे तो आज मैंने एक कपड़ा लिया है उसे इस तरह से सीधा सेंटर में कट कर ल अगर आपके पास सीधा पार्ट है तो आप तो आप दे सकते अगर ना चाहे तो ना भी दे और अब हमें क्या करना तो फॉर्म सीट और नौन के साथ इस तरह से लाइनिंग करके इसे क्विल्ट कर लेना है अब हम में जो नीचे का पार्ट है हमारा वहां पे एक रणर को भी отдेज कर लेना है या हमारे जबके दर अन्दर आरो चुका है अब हमें क्या करना है तो थितना मेजर्मेंट लेना है और वहां पे चेंटर में भी अगर को पहले से री रीक नौन करें यह मादक बेंकिन कर short та मदने को आटेंगा मेंक और श्यकों करीए टाक का लेना है और फिर जिप के साथ उसे अटेच कर लेना है यह देखे इस तरह से पूरा इसी की नाप कर लेना है अब हमें क्या करना जो राउंड से फुनहल का सदिया था वहां पर एक नौ पे मार्क करना है और इसे फूर्ड करके नीचे की साद जो हमने प्पोकेट के लिए एक्स्रा उसे वहां पे मार्क करने के बाद में वहां पे कट कर लेंगा लेना है अब जो हमने कट किया है लगाया है वहां पर एक वार पर जिप को अटेच कर लेना है यह देखी इस तरह से कि एक आपके वहां पर उन पर राखना है पाट के उपर और फिर वहां पर हमें श्टीच लगा लेना है जो हमारा सेकंड जो कट आप दूसरा पाट था उसे यह इसी तरह एटेज करके वहां पर हमें जिप में रनर को भी अटेज कर लेना है हो जाने के बाद हमें पूरा रावन में इस तरह से हम स्टिच कर लेना है अब जो साइड में extra 911 का पाट बचा हुए उससे हमें इस तरह से कट कर लेना है और कट लगन जो है ज्यादा उसे निकाल लेना है और अब हमें क्या करना है तो उपर की साइट से फिर से हमें 4 इंच करने के बाद हमें इस तरह से वहां पर एक स्टीच लगा लेना है ताकि हमारा स्टीच एक पॉकेट बनकी रेडी हो जाए दोनों सेपरेट पॉकेट बन जाएगा हमारे नीचे की साट किया और यह उपर की साइट कर अब हमें क्या करना है तो व्यल गुर्जों में फर्स अट व्यार्णी को आप लेना है अलसे सजिँ कर लेना है यह तो पर का अन्यंग धना है अब हमें क्या करना है तो जो हमारा नीचे का जिप जो हमने Demon आज़ किया था वहां पर सब्सक्राइब कर लेना है और इस तरह से फोल्ड करके फिर उसे इस तरह से आटेज कर लेना है अब हमें क्या करना है जो हमने सेंटर में स्टीच किया था वहां से फोल्ड करना है और दूनों साइड एक स्टीच लगा लेना है अब अब हमें इसी तरह से पटी को पाइपिं की तरह अटेज कर लेना है इस तरह से हमें अटेज कर लेना है हमारे छोटे से कपड़े का रियूस किया है हमने तो आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा हमें जरूर बताएगा देखिए प्यारा सा छोटा सा तीन पोकेट वाला हमारा पॉर्सपन के रेडी हो चुका है आप इसे कैसे भी चाहे मॉर्केट में जाएंगे तो मोबाल भी इस से यूज़ कर सकते हैं और आप चाहे तो इस तरह से फ्लावर अटेज करके भी लगा सकते हैं मैंने नहीं लगाया है तो मिलते हैं नई वीडियो में बाई बाई